नए भारत का नया संसद भवन बनकर तैयार हो चुका है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसका लोकार्पण किया है और आज पूरे देश में दिवाली का माहौल है। लोकतंत्र के उत्सव के तौर पर देखा जा रहा है। न सिर्फ देशवासी प्रसन्न है, बल्कि जो माननीय सांसद, जो लॉ मेकर्स हैं, जो भारत की संसद में बैठकर लोकहित के मुद्दों को उठाते हैं और देश में कानून बनाने का काम करते हैं, वो भी आज खासे प्रसन्न हैं। हमारे साथ एक ऐसी सांसद हैं, जसकौर मीना जी, दौसा से आती हैं, वरिष्ठ सांसद हैं। मैम, कितना बड़ा गर्व का पल जब आपको एक नई संसद के तौर पर प्रधानमंत्री जी ने सौगात दी है।
देखिए, रोंगटे खड़े होते हैं जब इस कल्पना को करते हैं और ये सोचते हैं कि गुलामियत की मानसिकता ही नहीं, गुलामियत की प्रतीकों को जिस तरह से माननीय नरेंद्र मोदी जी ये ध्वस्त करते हुए और भारत की अस्मिता, भारत के लोकतंत्र की गरिमा आज देश नहीं विदेश भी फूल वर्षा कर रहा है। और हमें गर्व है, मुझे तो गर्व है कि मैं तेरहवीं लोकसभा में आई, अटल जी के साथ काम किया। आज माननीय नरेंद्र मोदी जी के समय में जो नई संसद बनेगी इसके लिए हमें गर्व है और इतना गर्व है कि हम इसको शब्दों में बयान नहीं कर सकते। हम ये कहेंगे कि हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री स्वस्थ रहें, स्वस्थ रहें, मजबूत रहें और जो मुमकिन है, जो नामुमकिन है उसको मुमकिन करके दिखा दिया और आगे भी करते रहें।
अच्छा मैम, एक चीज़ और है, एक भारत श्रेष्ठ भारत की परिकल्पना के तहत जो संसद का भवन, आधुनिक संसद भवन बना है, उसमें पूरे देश से कुछ ना कुछ योगदान रहा है। राजस्थान का बड़ा योगदान रहा है, पत्थर राजस्थान से। कैसा महसूस करती हैं आप?
मेरा संसदीय क्षेत्र पहले करौली भी रहा और करौली धौलपुर का जो पत्थर आज इसमें लगा हुआ है और प्राचीन जो संसद भवन है उसमें भी वो पत्थर अंग्रेजों को लगाना पड़ा था, क्योंकि ये हमारे लिए और भी गौरव की बात है। और मैं जब लाल पत्थर को देखती हूँ तो मेरे मन के अंदर एक ऐसा प्रसन्नता आती है कि हमारे ही देश की उत्पत्ति को, हमारे ही देश के उत्पादन को कंगूरा बनकर आज तराश कर लगाया गया है। मैं यशस्वी प्रधानमंत्री जी का तहे दिल से आभार व्यक्त करती हूँ और ये भी कल्पना करती हूँ कि इस देश को पुनः जगत गुरु बनाने का संकल्प अवश्य पूरा करेंगे।
मैम, कितना बड़ा गर्व का पल जब प्रधानमंत्री जी ने आज देश को एक नई सौगात देते हुए भारत के नए संसद भवन को दिया है।
हाँ जी, बहुत ही ज़्यादा हम सबके लिए ये खुशी का माहौल है, उत्सव के जैसा माहौल है। और देखिए, ये नया संसद भवन जो है, ये खासकर मैं कहूँ कि जो सत्रहवीं लोकसभा के सांसद हैं और हम जैसे जो बिल जो कि सत्रहवीं लोकसभा में पहली बार जिन्होंने संसद के अंदर प्रवेश किया, उनके लिए तो ये बहुत ही भव्य और दिव्य अ, मुझे लगता है कि अ, समय है अ, कि ऐसे समय में हम लोग जब यहाँ पर हैं तो हम इसके साक्षी बन रहे हैं, इसके अ, जो है इसको जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने जो इसका लोकार्पण किया है, ये केवल एक इमारत नहीं है, ये हमारे संविधान का हृदय है।
मुझे बहुत खुशी है कि हम जो है इसके साक्षी बन रहे हैं और आज जो है माननीय प्रधानमंत्री जी ने इसका लोकार्पण किया है।
विवेक जी, कितना बड़ा गर्व का पल जब माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश को एक नई सौगात संसद भवन के तौर पर दी है।
देखिए, हम सबके लिए, हर एक देशवासी के लिए अत्यंत गर्व की बात है। जब हम आत्मनिर्भर भारत की बात करते हैं तो हमारा भारतीय आर्किटेक्चर पर, भारतीय संस्कृति के अनुरूप नया संसद भवन आज लोकार्पित होने जा रहा है। भवन के बारे में जितनी सराहना की जाए, प्रशंसा की जाए, अत्याधुनिक गैजेट से युक्त है, अत्याधुनिक सुविधाओं से युक्त है और ख़ासकर जो वो, वो वहाँ पर जो एक सेंगोल प्रतिस्थापित हुआ है, मेरा मानना है कि जिस राजदंड को माननीय हमारे प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के कर कमलों में सौंपा गया था, उसको उचित स्थान और सम्मान नहीं मिल सका था। माननीय मोदी जी ने उसको उचित सम्मान और स्थान दिया है। आज भारत का प्रत्येक नागरिक गुलामी की मानसिकता को त्याग कर अपनी विरासत और भारतीय संस्कृति के प्रति गर्व कर, मेरा मानना है कि अगर इसको इस दृष्टि से देखेंगे तो एक बहुत बड़ी उपलब्धि भी होगी। वैसे तो ये काम सेंगोल का स्थापित होना पहले हो जाना चाहिए था, पर चलिए अब हुआ है, देर से आए, हम दुरुस्त आए हैं। आने वाले समय में जब आज़ादी के सौ साल पूरे करेंगे तब हमको इस परिवर्तन के परिणाम जरूर दिखाई देंगे।
ग्वालियर से लोकसभा सांसद विवेक सेजवलकर साहब, जिनका साफ तौर पर मानना है कि ये सुंदर कृति वास्तव में नए भारत की उस तस्वीर को परिलक्षित करेगा जिसके स्वप्न को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देखा था और 150 साल की जो आवश्यकता है उसको भी पूर्ति करेगा। साथ में उनका कहना है कि जब ये आम लोगों के लिए खोला जाएगा तो हर भारतवासी को आकर देखना चाहिए कि नए भारत के एक सुंदर संसद भवन की जो परिकल्पना थी वो आज साकार होती दिखाई दे रही है। कैमरामैन पंकज सूद के साथ Amrendra Gupta, Sansad TV, संसद भवन, दिल्ली।